बड़े बुजुर्गों के नियम, ध्यान रखने योग बहुत जरूरी बाते रात को सोने से पहले एक इला सुदूध में भिंगोए हुए बादाम को पीसकर लेने से तुआचा में निखार आता है प्याज का रश लगाने से मच्सो के छोटे-छोटे टुकडे होकर जड़ से गिर जाते हैं तुलसी के पत्तों को पीसकर मलाई या दही की साथ मिलाकर छेहरे पर लगाने से तुआचा को निकार मिलता है सौफ के बीजों को चवाने से पेट की गैस और अस्डीटी से राहत मिलती है गर्म पाने में नीबू कर रश नी चोड़ कर पीने से पाचन तंत्र मजबूत होता है और बजन कम करने में मदद मिलती है गुड को खाने से इनरजी मिलती है और तुआचा के लिए भी अच्छा होता है खासी एक आम समस्या है और दादी मा के घरेलो नुस्खे इसमें आपकी मदद कर सकते हैं यहां कुछ परमुख दादी मा के नुस्खे खासी के लिए है अद्रक के टुकड़े को चबाने से खासी में रहत मिलती है आप इसे अद्रक के रस के साथ मिला कर भी ले सकते हैं मुलेठी के छोटे टुकड़े चबाने से खासी कम होती है इसे हलके गर्म पानी में भी भिंगो कर ले सकते हैं और इस पानी को पी सकते हैं गर्म पानी में नीबू करस और सहद मिला कर पीने से खासी से राहत मिलती है अद्रक तुलसी, इलाइची और लौंग को चाय में मिला कर पीने से खासी कम हो सकती है हल्दी को गर्म दूध में मिला कर पीने से गले की खासी में आराम मिलता है गर्म पानी में थोड़ा सा नमक मिलाकर गरारा करने से खासी में आराम मिलता है नीवुकरस और सहद को मिलाकर छेहरे पर लगाने से त्वाचा की चमक बढ़ती है गुलाब जल को कपाल पर लगाने से चेहरी की रंगत सुन्दर होती है और त्वाचा फ्रेश दिखती है तुलसी के पत्तों को पीस कर मलाई या दही के साथ मिलाकर चेहरे पर लगाने से त्वाचा को निखार मिलता है आलू को पीस कर पेष्ट बनाएं और इसे चेहरे पर लगाएं इसे त्वाचा का रंग निखता है और त्वाचा में चमक आती है सहद और दही को मिला कर चेहरे पर लगाने से त्वाचा की चमक बढ़ती है और सुपलेचित होती है हल्दी और चना आटा को गुलाब जल के साथ मिला कर पेस्ट बनाएं और इसे चेहरे पर लगाएं इसे तुचा में निखार आता है सूखे तेजपान के पत्तों को बारिक पिसकर हर तिसरे दिन एक बार मंजन करने से दाथ चमकने लगते हैं हिचकी चलती हो तो एक दो चमच ताजा सुध घी गरम कर सेवन करें ताजा हरा धनिय मसल कर सुगने से छीके आना बंध हो जाती है यदि नींद ना आने की सिकायत है तो रात्री में सोते समय तलबो परशर्षों का तेल लगाएं गेहु के आटे को छाने नहीं नमक का उपयोग कम से कम करें दोपहर बारात का खाना खाने से पहले सलाद खाएं दीन भर में सबसे कम खाना डीनर के समय हो भोजन को निगले नहीं चवा चवा कर खाएं एक दम जादा वा एक दम कम भी खाना ना खाएं सबजियों को छेले नहीं मामूली सा स्क्रब करें खाने में पीला नारंगी वहरी सबजियां उप्योग अवस करें फास्ट फूड वह पॉकेट फूड दे के लिए बहुत नुकसान दायक है उम्र बढ़ने के साथ साथ खाना भी कम कर दें अगर आप अपने रोजमर के खान पान में ये बाते याद रखें तो नीचित ही स्वस्त बने रह सकते हैं हमें सुबह सवेरे उठकर अपना चेहरा सी से या आइने में नहीं देखना चाहिए ऐसा करना असुभ माना गया है सुबह सवेरे उठकर जंगली जानबारों की फोटो ना देखें सुबह सवेरे उठकर हमें अपनी परचाई को नहीं देखने चाहिए ऐसा करने से आपका दिन अच्छा नहीं जाता है गर्म दूध में हल्दी मिलाकर पीने से सरीर की परतिरच्छा बढ़ती है और समान संक्रमनों से बचाब मिलता है तो दोस्तों आपको ये जानकारी कैसी लगी कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं वीडियो पसंद आने पर लाइक से सबस्क्राइब जरूर करें धन्यवाद